परिक्रम से पराक्रम से आपको संतोष है ना आप खुश हैं दुबारा पुत्ताओं खुश हैं संतोष हैं है लेकिन कांघरेश परिशान है यह तो घुश कर घर भे घुश के मानता है जो डैस कि रख़ा की सुरखा की बात करेंगा उसी को हम वोट करें जो देश के परती जो आतंक को भख्षम करने वाले हों और अपने देश की तरक्की पर चलाने वाले देश को जो है ना उन्नति पर लाने वाला नेता हो ऐसे नेता से को हूँग सॉच नहीं थी उत्तर प्रदेश को उत्तर प्रदेश की गरिमा के अनरूप आगे बढ़ाने के बारे में पिसली सरकारों ने कभी कोई आगे बढ़ाने की कोई सोच नहीं थी जो कारि उसनाद ने प्रदार मंतरी जी के नित्रत्व में केंद्र में सरकार ने प्रारंद किया आज उसका के उत्तर प्रदेश तमाम छेत्रों में प्रकतिके पतपर तेजी के साथ आगे बढ़ रहा है तो करोडों रुपए खर्च करने की जग है हमें कोशिश करनी चाहिए कि गंगा को गंदा ना करें विवस्ता में अभी बहुत परिवर्टन होने की आवशकता है फिर्खा परस्ती खत्म होनी चाहिए हिंदुस्तान से कोई बदाओं नहीं है बलके और मेरे गंगी के अंदर भी और वैसे कारोबार के अंदर भी बहुत पिशाड़ी चुका है मेरे क्याल में दस सालों में शायद ही हमारे सांसाजी आए हो कभी पूछाओ कि आपको यहां को इस दिक्कत हो तो बताईए क्योंकि मोदी है तो मुम्किन है नमस्कार मैं हूँ श्मेता सिंग उत्तर प्रदेश से होकर दिल्ली की तरफ जो सडकें जाती है उनमें से एक है यह सडक लेकिन दिल्ली की गदी के तरफ जो सड़क जाती है वो उत्तरप्रदेश की उन 80 लोकसभा सीटों के जरिये ही है जिस पर सभी राजनीतिक पार्टियों की निगाहे टिकी हुई है यानि आज जो हम श्वेत पत्र पेश करने जा रहे हैं वो उस भूमी से जहाँ पर लोकसभा चुनावों का सबसे भीषण रणक्षेत्र होगा प्रस्थाचार की महा मिलावट करने वाले दल आज आज आपके इस चौकिदार से परेशान है पिसली सरकारे आपकी आस्ता पर उठारा घात करती थी आपको कावड यात्रा नहीं करने देती थी मा बहानों की सुरक्सा बहान बेटियों की सुरक्सा पर सेंज लगाने का कारे होता था बरत्मान केंद्र की भाज़पा सरकार का राज अमर्जंसी से भी अब कोई कम नजर नहीं आता है उत्तर पुदेश का सबसे बड़ा परिवर्टन दिखाई देगा जो 74 की बाते करते थे अब उन्हें सोचना पड़ेगा कि उनका खाता कहां खुलेगा चत्ता जिसके सर पे चड़ जाती है उनको दो गलत फेमिया होती है पहली ये कि जन्ता को गुमराख करना असान है और दूसरा ये कि जो उनके खिलाफ बोलते हैं वो डरते हैं हम बिल्कुल डरते नहीं हैं वो चाहे कुछ भी करें कि मिल्का प्रदेश को सबसे ज्यादा प्रधान मंत्री देने वाला प्रदेश देश की राजनीती में सबसे एहम भूमेका निभाने वाला प्रदेश ये एक जाजा पर्खा सत्य है जिसका इतिहास भी गवा है कि यहां की हवा जिसके पक्ष में बहना शुरू होती है दिल्ली तक पहुँचते पहुँचते उसके नाम की सुनावी में बदल जाती है लहाजा क्या सोचता है उत्तर प्रदेश क्या है उत्तर प्रदेश के चुनावी मुद्दे क्या कहता है उत्तर प्रदेश का चुनावी गणत किसको मिलेगा उत्तर प्रदेश की धर्ती से दिल्ली की गद्दी का वर्दान ये जानने के लिए हमने तै किया उत्तर प्रदेश का सफर हम पहुँचे यूपी के अलग-अलग शहरों की गलियों में, गाओं के गलियारों में खेतों में, खलिहानों में और उत्तर प्रदेश की चुनावी जमीनी रिपोर्ट पर लेकर आए हैं श्वेत पत्र और यहां वादे ही जादा हुए हैं, काम तो बहुत काम हुआ है पश्मी उत्तर प्रदेश का बिजनौर अभी भी पिछड़ा हुआ है उत्तर पड़ा लिखा ब्रोजगार, बेरोजगार है, उसकी नौकरी की बड़े समस्षे हैं 2014 की चुनावी कहानी में प्रधान मंत्री मोदी ने उत्तर प्रदेश की क्रांती धरा, मेरट से चुनावी संग्राम का शंखनाद किया था यहां से उखी लहर पर सवार होकर वो प्रचंड बहुमत से दिल्ली पहुँचके 2019 में फिर मेरट की धर्ती से ही उन्होंने अपनी चुनावी अभियान का बिगुल फूंका है यूपी का अशीरवाद एक बार फिर मिलने के विश्वास के साथ और आपको जानते हैं मैं चौकिदार हूँ और चौकिदार कभी नाइंसा भी नहीं करता है हिसाब होगा सबका होगा बारी बारी से होगा उत्तर प्रदीश में भारतिये जनता पार्टी जो मीडिया ने एक होबा खड़ा किया था गड़वंदन का गड़वंदन पूरी तरह फेल हो चुका है बारतिये जनता पार्टी बहुत अच्छे बहुमत से पुरे देश के अंदर प्रचंड बहुमत से सीटें पाएंगी सरकार बनाएगी और उत्तर प्रदेश 74 के अपने लक्से को प्राप्त करेगे लेकिन तब के नरेंद्र मोदी और अब के नरेंद्र मोदी के बीच बीते पाथ साल का उनका कारेकाल और बदले हुए तेवर वाला विपक्ष खड़ा है जिसकी सबसे आकरामक तस्वीर उत्तर प्रदेश में दिखती है यूपी में विपक्षी चुनोतियों का चक्रव्यू तयार है और हर मोड पर कठिन चुनोतियां बीजेपी का इंतिजार कर रही है एक तरफ माया अखिलेश गटमंधन यूपी में मोदी रत का रास्ता रोगने के लिए तत्पर है दूसरी तरफ पारिवारिक विरासत के समर्थन के साथ प्रियंका गांधी वाडरा मोदी मोर्चे पर डट कर खड़ी है अगर सबसे जहर जातिओं का अगर किसी ने घुला है समाज में तो भारती जंता-पार्थी ने बड़े बड़े प्रचार किये हैं इन्होंने कहा था पंद्रा लाक रुपय आपके खाते में डालेंगे 15 लाक रुपे अब चुनावाने वाला है तो 2000 रुपे डालना शुरू अब हमें पूरा पूरा भरुसा है कि यहां BSP वे सपा का बना ये गटबंदन इस बार केंदर में BJP को किसी भी कीमत पर सता में आसी नहीं होने देगा और इनको इस बार हर हालत में यहां उत्तर परदेश से ही रोग देगा ऐसे में तमाम चुनावी मुद्दों के साथ प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी चौकीदार के स्वाभिमान का नया विमर्ष लेकर UP के चुनावी रण का आरंभ कर चुके हैं मैं भी मैं भी एक तरफ नए भारत के संस्कार है और दूसरी तरफ वहुशबाद और प्रस्टाचार का बोल बाला है एक तरफ दमदार चौकीदार है और दूसरी तरफ दागदारों की भरमार है सवाल ये उठता है कि क्या माया अखिलेश गठबंधन की चुनावी रणनीती मोदी योगी वाली बीजेपी का रास्ता रोक पाएगी क्या प्रियंका गांधी वाड़रा की नेत्रित्व में योपी में कॉंग्रेस के अच्छे दिन आएंगे क्या गरीबी पर सर्जिकल स्ट्राइक का कॉंग्रेसी दावा रंग लाएगा यूपी की जनता किसके वादों पर करेगी यकीन और क्या है यूपी की जनता की राए स्थानिय मुद्दों के हवाले से इन सवालों के जवाब हमने तलाशे आज के श्मित पत्र में यहां पर आनी चाहिए हम यहीं चाहते हैं जिस तरह से गंगा बह रही है जमना बह रही है हम लोग भी इसी तरह से मिलजुल के सब हिंदुस्तान में रहें पूरे देश में गाओं की सबसे अधिक संख्या उत्तर प्रदेश में ही है यहां पर कृशी पर निर्भर आबादी भी बहुत बड़ी है लिहाजा किसानों को लेकर जो भी घोशनाय होती है या वादा खिलाफी है उत्तर प्रदेश में उसका असर त्वरित तौर पर देखने के लिए मिल जाता है राजनीतिक पार्टिया इस बात को लेकर बहुत सा तर्क है हिम्बत है तो आंकडे गोशित करो आंकडे गोशित करो कितना रुपिया दिया किस किसान को दिया नहीं करेंगे इज चूँठ बोला इनकी फित्रत मैं है जी किसानों को अपनी उपज के साही दाम चाहएँ ये समस्या है इस चुनाओकी ये मुद्धे है इस चुनाओकी इन्ही मुद्धों को आप तुद्धे बना सकते जन संख्या के लिहाज से उत्तर प्रिदेश बड़ा राज्य है यहां की सबसे बड़ी खासियत यह है कि अलग-अलग क्षेत्रों के हिसाब से मतदाताओं की प्राथमिक ताइब बदलती है यही वज़े है कि यूपी का मिज़ाज एक बार में तै कर पाना असान नहीं होता यूपी विजय का सपना संजोने वाले नेताओं को एक नहीं कई-कई रणनीतियां बनानी पड़ती है सत्रहवी लोकसभा का पहला वोट प्रथम चरण में 11 अपरेल को डाला जाएगा पूरे देश का चुनाव साथ चरणों में होगा चुनावी दृष्टी से बेहत समवेदन शील उत्तर प्रदेश में साथों चरणों में वोटिंग होगी पहले चरण में पश्चमी उत्तर प्रदेश के सहारनपूर, कैराना, मुजफर नगर, बिजनौर, मेरट, बागपत, घाजियाबाद और गौतम बुध नगर में वोट डाले जाएंगे ये वो क्षेत्रे हैं जिनकी आवाज उत्तर प्रदेश में किसान आंदुलोनों की प्रमुख आवाज बनती है यही वो इलाके हैं जहां गटबंधन की असली परीक्षा होनी है बीजेपी को अपना जनाधार संभालना है, कॉंग्रेस को भविश की राह निकालनी है यहां सबसे ज्यादा पैदावार गन्ने की होती है हर चुनाओ में गन्ना किसानूं का मुद्दा चुनाओं का अजेंडा सेट करता है हमने किसानों के मन की बात जानने की कोशिश की मैं बता रहे थे, ना तो वो करवाया आज लो और क्याना मिल लो मल लो का इसाब ठीर ठाट नहीं चल रहा इस क्षेत्र को चीनी का कटोरा भी कहते हैं गन्ना किसानूं की खुशी या नाराजगी का सीधा असर मद्योत्तर प्रिदेश की कई सीटों पर भी पड़ता है एक आकलन की अनुसार करीब दो करोड किसान ऐसे हैं जो गन्ना पैदावार पर निर्भर रहते हैं कैराना सीट पर हुए उपचुनाओं में भी गन्ना किसानूं के बकाए का मुद्दा वोटिंग का आधार बना था प्रधान मंत्री मोदी ने अपने चुनावी अभियान के आगाज वाली स्पीच में इस मुद्दे का विशेश ध्यान रखा मुझे पता है कि अभी गन्ना किसानूं का बकाए है अगर कृशी के आधार पर पूरे उत्तर प्रधेश की तस्वीर को देखा जाए तो पता चलता है कि चुनाव आते ही क्यों ये मुद्दा इतना एहम हो जाता है उत्तर प्रधेश में करीब 2 करोड 34 लाग किसान है जिन में से 2 करोड 15 लाग किसानों की गिंती चोटे और सीमान्त किसानों में की जाती है यही वज़े है कि 2017 की विधान सभा चुनावों में बीजेपी के घोशना पत्र में किसान कर्ज माफी का वादा प्रमुक था सरकार बनते ही योगी आदितिनाथ ने पहली ही क्याबिनिट मीटिंग में एक लाग रुपए तक के कर्ज को माफ करने का एलान किया 2018 की यूपी बज़ेट में योगी सरकार ने कर्ज माफी के दूसरे चरण का एलान किया इस फेज में दो लाख रुपए तक का कर्ज माफ करने के लिए बज़ेट में पंद्रसो करोड रुपए पास किये गए जिस तरीके से हमारा किसान बहुने चेतर है 2019 के चुनावी साल में कदम रखने से ठीक पहले कॉंग्रेस ने तीन राज्यों में किसान कर्ज माफी का कार्ड चला और सरकारें बनाई उसके बाद लोकसभा चुनावों के मद्दे नजर किसान और महत्वपूर्ण हो गए केंद्र सरकार ने अपने अंतरिम बज़ट में प्रधानमंत्री किसान योजना का एलान किया इस योजना के तहट पांच एकर से कम खेती वाले किसानों को हर साल छे हजार रुपे सीधे खातों में ट्रांसफर करने का एलान किया गया ये 60000 रुपे 2200 की तीन किष्टों में किसानों के खातों में पहुचाये जाएंगे इस योजना से देश के करीब 12 करोड किसानों को सीधा फायदा पहूचाये जाने का दावा है किसानों के लिए एक क्यासी कदाम हमारी सरकार ने उठाये यहाँ आए अनेक किसान साथियों को भी PM किसान सम्मान निजी की पहली किस सीजे बैंक खाते बब तक मिल चुकी है जिनको नहीं मिली है उसके खाते में भी बहुत जल्द पहली किस पहुँच जाएगी अब तो दूसरी किस का समय भी आ गया है इसी तरह साथ में तीन बार हर फसल से पहले छोटे किसानों को हर वर्ष ये मदद मिलती रहेगी रुकर एक छोटे से ब्रेक के लिए लेकिन ब्रेक के बाद भी देश के सबसे बड़े चुनावों क्षेत्र चुनावों में देश के सबसे बड़े रनक्षेत्र उत्तर प्रदेश पर श्वेत पत्र जारी है पूरे देश में गाओं की सबसे अधिक संख्या उत्तर प्रदेश में ही है यहाँ पर क्रिशी पर निर्भर आबादी भी बहुत बड़ी है लिहाजा किसानों को लेकर जो भी घोशनाय होती है या वादा खिलाफी है उत्तर प्रदेश में उसका असर त्वरित तौर पर देखने के लिए मिल जाता है राजनीतिक पार्टियां इस बात को लेकर बहुत सा तर्क है हिम्बत है तो आंकडे गोशित करो आंकडे गोशित करो कितना रुपिया दिया किस किसान को दिया नहीं करेंगे यह जूट बोलना इनकी फित्रत में है जी कमान समस्यां को पुरोजार चाहिए किसानों को अपने उपज के लिए सही दाम चाहिए यह समस्या है इस चुनाओ की यह मुत्य है इस चुनाओ की जन संख्या के लिहाज से उत्तर प्रदेश बड़ा राज्य है यहां की सबसे बड़ी खासियत यह है कि अलग-अलग क्षेत्रों के हिसाब से मतदाताओं की प्राथिमिक ताइब बदलती है यही वज़े है कि यूपी का मिजाज एक बार में तै कर पाना असान नहीं होता यूपी विजय का सपना संजोने वाले नेताओं को सत्रहवी लोकसभा का पहला वोट प्रथम चरण में ग्यारह अपरेल को डाला जाएगा पहले चरण में पश्चमी उत्तर प्रदेश के सहारनपुर कहराना, मुजफरनगर, बिजनौर, मेरट, बागपत, घाजियाबाद और गौतम बुधनगर में वोट डाले जाएंगे ये वो क्शेत्र हैं जिनकी आवाज उत्तर प्रदेश में किसान आंदुलोनों की प्रमुख आवाज बनती है यही वो इलाके हैं जहां गटबंधन की असली परीक्षा होनी है बीजेपी को अपना जनाधार संभालना है कॉंग्रेस को भविश्च की राह निकालनी है यहां सबसे ज्यादा पैदावार गन्ने की होती है बेशते हैं लाते हैं बना करते हैं मंडी में ले जाते हैं महां से जो सिस्टम है वैपार का अगर 20 किलो का एक डब बतोल ले तो उसमों 500 ग्राम मंडी के लाला खा जा उसको कुछ बदलाब हो पाया है जो वादे किये जाते हैं वो हुआ है इस क्षेत्र को चीनी का कटोरा भी कहते हैं गन्ना किसानों की खुशी या नाराजगी का सीधा असर मध्योत्तर प्रिदेश की कई सीटों पर भी पड़ता है अगर क्रिशी के आधार पर पूरे उत्तर प्रिदेश की तस्वीर को देखा जाए तो पता चलता है कि चुनाओ आते ही क्यों ये मुद्दा इतना एहम हो जाता है उत्तर प्रिदेश में करीब 2 करोड 34 लाग किसान है जिन में से 2 करोड 15 लाग किसानों की गिंती चोटे और सीमांत किसानों में की जाती है यही वज़े है कि 2017 की विधान सभा चुनावों में बीजेपी के घोशना पत्र में किसान कर्ज माफी का वादा प्रमुक था सरकार बनते ही योगी आदितिनाथ ने पहली ही क्याबिनिट मीटिंग में एक लाख रुपए तक के कर्ज को माफ करने का एलान किया 2018 की यूपी बजट में योगी सरकार ने कर्ज माफी के दूसरे चरण का एलान किया इस फेज में दो लाक रुपए तक का कर्ज माफ करने के लिए बजट में पंदरसो करोड रुपए पास किये गए जिस तरीके से हमारा किसान बहुने चेतर है आज तक वादा किया दा सरकान ने है कि 14 दिन में पहमिन्ट होगा 2019 के चुनावी साल में कदम रखने से ठीक पहले कॉंग्रेस ने तीन राज्यों में किसान कर्ज माफी का कार्ड चला और सरकारें बनाई उसके बाद लोकसभा चुनावों के मद्दे नजर किसान और महत्वपूर्ण हो गए केंद्र सरकार ने अपने अंतरिम बजट में प्रधानमंत्री किसान योजना का एलान किया इस योजना के तहट पांच एकड से कम खेती वाले किसानों को हर साल 6,000 रुपए सीधे खातों में ट्रांसफर करने का एलान किया गया ये 6,000 रुपए 2,000 की तीन किष्टों में किसानों के खातों में पहुचाए जाएंगे इस योजना से देश के करीब 12 करोड किसानों को सीधा फायदा पहुचाये जाने का दावा है रुकर एक छोटे से ब्रेक के लिए लेकिन ब्रेक के बाद भी देश के सबसे बड़े चुनावों में देश के सबसे बड़े रनक्षेत्र उत्तर प्रदेश पर श्वेत पत्र जारी है। आप देखते रही आज तक। मुझे यहां भेजा है कॉंग्रेस पार्टी के संगठन के लिए उसे मजबूत करने के लिए उन्होंने मुझे यहां का प्रधारी बनाया है। और यहां पर गंगा की सफाई के बारे में बातचीत कर रहे हैं। आप आईए यह आप इसी क्षेतर में रहते हैं। आपको दिखा है परिवर्तन गंगा जी के जल में। गंगा की सफाई के धार्मिक और राजनीतिक महत्व को समझते हुए। केंद्र सरकार ने नमामी गंगे प्रोजेक्ट के तहर 2019-2020 के लिए 20,000 करोड रुपए आवंटित किये। जिसमें सबसे अधिक 8,000 करोड रुपए उत्तरप्रदेश को दिये। उत्तरप्रदेश सरकार ने घाटूं की मरंबत के साथ गंगा में गिरने वाले सभी नालों को बंद करने का काम अंजाम तक पहुंचाना शुरू किया जो अपने अंतिम चरण में पताया जा रहा है। हमने गंगा किनारे रहने वाले लोगों से गंगा सफाई को लेकर बात की राज्य सरकार की प्रयासों की गंधीरता को परखने की कोशिश की और ये जानने की कोशिश की कि क्या आम चुनावू में गंगा की सफाई उनके लिए चुनावी मुदा है। गंगे का असर यहां देता? जी जी मेडम बहुत पहले से खाफी वह हुआ है, अब साफ सुप्रा है, आप लाट देख सकते हैं बिल्कुल तो यहां पर मैंगा गंगा की जो मैं धारानी चाहिए गंगा जल बहुत कम हो जाता है लोग नहीं पाते सफाई वाई के मामले प्रोगरस होतो रही है लेकिन उत्री नहीं जित्ती होनी चाहिए धर्म संस्कृती, खान पान, रंग हो, रस हो या फिर हो राजनीतिक विचार जितनी भिन्नता यहाँ पर नजर आती है उत्तर प्रदेश उतनी कही पर नहीं एक ब्रेक के लिए रुक रहे हैं उत्तर प्रदेश पर श्वित पत्र जारी है सारी पार्टियों को जोड़कर मोदी वर्सेज ओल का नारा निकला तो ममता बेनर जी और चंद्रबाबु नाइडू के जरिये था लेकिन पहला संगठित प्रयास किया गया उत्तर प्रदेश में जहां पर समाजबादी पार्टी और बहुजन समाजबाटी एक साथ है कबोवेश सभी पार्टियां मिलकर एक साथ ऐसे ही जूस का एक गलास निकालने के लिए जिसे पीने के बाद मोदी को हराया जा सके महा गटबंदन का ये प्रयोग क्या कॉंग्रेस के एक तीसरे कोड को देखते हुए यूपी में चलेगा यूपी में 72 से 74 होगी 72 होने की संभावना नहीं मादी जनता पार्टी के खिलाफ हर जगे लोग खड़े हैं इसलिए क्योंकि पासाड़े चार साले पांस साल में हर वर को धोगा दिया है इस कड़बंदन का प्रदेश के राजनीती में कोई असर नहीं होने वाला है अच्छा हुआ दोनों एक हो गए हैं हमें मदद मिलेगी कादे से इनको निप्टाने के लिए अलग-अलग विचारधाराओं को इकठा किया और डाल दिया चुनावी मशीन में जो बाहर निकला वो रसीला गटबंधन है अपनी-अपनी सुविधा के हिसाब से जनता अनंद ले रही है नेता खुश है कि जितनी मुस्कुराहटे हैं उतने वोट उनके पक्के लेकिन क्या वाकई वोटों का गणित यूपी में इतना असान है ये सवाल इसीलिए क्योंकि ये उत्तर प्रदेश है हर कदम पर पानी और वानी से बदलते परिवेश वाला प्रदेश कस्मीर से कन्या कुमारी तक वहुशबात और ब्रस्टाचार की महा मिलावट करने वाले दल आज आपके इस चौकिदार से परेशान है अपना प्रस्टाचार जारी रखने के लिए ये सभी यहां यूपी में भी एक जुट हो गए है मायवती जी चाहती है कि मोदी जी को हटाया जाए मगर पुटे बेन जी कहां से चुनाव लड़ोगी तो कहती है में चुनाव नहीं लड़ोगी अखिलेश चाहते है कि मोदी जी को हटाया जाए उनको पुटे अखिलेश जी चुनाव कहां से लड़ोगे चुनाव नहीं लड़ोगे जरब पवाजी चाहते हैं कि कहां मोदी जी को हटा जाए उनको पुत्ते चुनाव कहां से लड़ोगे कहते चुनाव नहीं लड़ेंगे चुनाव लजना नहीं है और मोदी जी को हटाने के स्वपन इक धट बंगन वाले का देख रहे तो समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी की आज सदस्यों की विदान सभा में उनके सदस्यों की संख्या की जो इस्कृती है उसको देखते हुए बात पूरी तरह स्वष्ट है कि दोनों अपने अस्तित के संकट से जूज रहे हैं और उनके साथ आने से 2019 के चुनाव में इंडिये के गट बंदन पे कोई प्रभाव नहीं पढ़ने जाए अगर भाजपा के निताओं तक पहुंच रही हो तो वो सुनने धर्म की याड में देश और समाज में नफरत का जहर भोलने वाली भाजपा की कूट नेती का विनाश्ट करने के लिए और भाजपा के अत्याचारों से आम जंता को मुक्ति दिलाने के लिए समाजवादी पार्टी और बहुजन समाजपार्टी ने एक जुट होने का निड़े लिया है कुछ महीनों पहले एक तस्वीर निकली थी कि दिल मिले न मिले हाथ मिलाएंगे महा गटबंधन की एक ताकत बनकर सम मिलकर मोदी को हराएंगे लेकिन महा गटबंधन न सही उत्तर प्रदेश की क्षेत्रिय पाठियों ने गटबंधन का रास्ता चुना पहले माया अखिलेश साथ हाए फिर उसमें राष्ट्रे लोक दल भी मिल गया और तयार हो गया मोदी विरोध का मोर्चा कॉंग्रिस को इससे दूर रखा गया सवाल ये उठता है कि क्या SP-BSP RLD गटबंधन यूपी में मोदी की राह मुश्किल कर पाएगा आखिर क्यों SP-BSP को अपनी दुश्मनी भुला कर हाथ मिलाना पड़ा क्या कॉंग्रिस के अलग चुनाव लड़ने से BJP को फाइदा होगा एक ऐसा ही घोटाला होगा ये भी जैसे की विद्वा पेंशन का घोटाला था ना के लड़की पैदा नहीं होई और वो विद्वा हो गई अंग्रेस जो है वो काफी समय से पिछली दो योजनाई भी लगा लो उसमें काफी पिछड चुकी है और इस बार भी कांग्रेस के प्रतियासी को कोई भी वोट करने वाला हमें दूर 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 आपको ऐसा लगा है जिस तरह से वो बात करते हैं जुमला टाइप का उनकी बात कोई ठोस कदम या कोई गंबेरता से नहीं लेता है आईए सिलसिलेवार ढंग से गठबंधन की गाठे खोलते हैं और आपको दिखाते हैं वो तस्मीर जिसे देखकर गठबंधन के मन में उमीदे जगती है साल 2014 के लोगसभा चुनाव में बीजेपी को 42.63 प्रतिशत समाजबादी पार्टी को 22.35 प्रतिशत और बीएसपी को 19.77 प्रतिशत वोट मिले थे अगर इसमें राष्ट्रे लोग दल को मिला एक प्रतिशत वोट शेर भी जोड़ दिया जाए तो ये बीजेपी के खुल वोट शेर से अधिक हो जाता है यानि सीधे-सीधे गठबंधन के लिए अच्छे संकेत इसे सीटों के हिसाब से ऐसे समझा जा सकता है 2014 में बीजेपी को 71 सीटे मिली थी जबकि उसके सहयोगी अपना दल ने दो सीटे जीती थी लेकिन सिर्फ 17 सीटे ऐसी थी जिन पर बीजेपी ने 50 प्रतिशत से अधिक वोट शेर के साथ जीत दर्ज की समाजवादी पार्टी ने 5 सीटे जीती थी जबकि 31 सीटों पर वो दूसरे नमबर पर रही थी और 30 सीटों पर नमबर 3 बीजेपी का खाता तक नहीं खुल पाया था लेकिन 34 सीटे ऐसी थी जिन पर बीजेपी दूसरे नमबर पर रही और 42 सीटों पर तीसरे नमबर पर SP, BSP और RLD गटबंधन के जरिये दूसरे और तीसरे नमबर की लड़ाई वाली सीटों पर गटबंधन का साजहा प्रत्याशी उतार कर नमबर एक पर रहने वाली BJP को हराने का समीकरण बनाये गया है BJP के सामने चुनौती अब 50 प्रतिशत से अधिक मार्जिन से जीत हासिल करने की होगी यूपी की जन्ता तै करकर बेटी है चोहतर सीटों पर इसमाल यूपी में कमल खिलने वाला है कमल की और आगामी लोग सहा चुनाओ भी भारतिये जन्ता पार्टी ही प्रदेश में चोहतर पलस के लक्से को प्राफ्ट करेगे आज तक कार्वी इंसाइट देश का मिजाद सर्वे के अनुसार मौझूदा चुनाओं में SP, BSP और RLD गटवंधन को 48 प्रतिशत वोट मिलने का अनुमान है जिसे अगर सीटों में बाटा जाए तो गटवंधन को 58 सीटे मिल सकती है यानि बीजेपी जिसे 2014 में उत्तर प्रदेश से 71 सीटे मिली थी उसे भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है कॉंग्रेस राश्ट्रिय पार्टी है जिसके हिसाब से वो गटवंधन में सम्मान जनक सीटे चाहती थी जबकि गटवंधन को बिना कॉंग्रेस सपोर्ट ही बीजेपी से अच्छी बढ़त नजर आ रही थी और सीटों का बटवारा भी नहीं करना पड़ रहा था उत्तर प्रदेश की राजनीती को साधने के लिए पहले विधान सभा चुनावों में कॉंग्रेस ने समाजवादी पार्टी के साथ गटबंधन किया लेकिन सफलता हासिल नहीं हुई लेहाजा लोग सभा चुनावों से पहले प्रियंका गाधी वाडरा का दाउं खेला गया है और पूर्वी उत्तर प्रदेश का जिम्मा उन्हें सौपा गया है तिलमिलाई कॉंग्रेस ने मजबूरी में आकला चॉलो रे का रास्ता चुना और पूर्वी उत्तर प्रदेश की कमान सौपकर प्रियंका वाडरा को मैदान में उतार दिया अब मौजूदा स्थिती में यूपी के लड़ाई में एक मोर्चा एंडिये का है दूसरा गठबंधन का और तीसरा कॉंग्रेस का मुकाबला त्रिकोन यह दिखता है सवाल ये उठता है कि कॉंग्रेस के खुल के उतरने से किसे फायदा होगा आपको लग रहा है महागटबंधन इस बार अच्छा ऑप्शन है और यह ज़्यादा तर सीटे ज़्यादा बीजेपी गहराने के लिए यह सही रहेगा महागटबंधन का आप लोगों को लग रहा है किसका ऑप्शन लग रहा है आप वोट देंगे इस बार पहली बार नहीं महागटबंधन का आपको बहतर लग रहा है प्रियंका गांधी वाडरा कॉंग्डिस की नई उमीद है उनके दाइरे में योगी मोदी की कर्म भूमी भी है और राय वरेली अमेठी जैसी पारिवारिक विरासत वाली सीटें भी है चुनौती मुश्किल है क्योंकि अमेठी पर बीजेपी की भी नजर है चुनौतीयों से टकराती हुई प्रियंका लगातार अपने चुनाव अभियान पर बढ़ रही है वो प्रयागराज जाती है वारणसी में गंगा की लहरों पर सवार होकर प्रधान मंत्री मोदी को चुनौती देती है तो अयोध्या जाकर कॉंग्रस के लिए हिंदुत्व की परिभाशा भी नए सिरे से गढ़ने की कोशिश करती है हाले कि प्रियंका के हर धार्मिक दौरे पर विरोधियों की नजर टिकी रहती है इसलिए जब वो हनुमान गड़ी से ही अयोध्या दौरा पूरा कर लेती है तो सवाल उठते हैं कि उन्होंने राम लला के दर्शन क्यों नहीं किये प्रियंका अयोध्या गई तो राजनीती में फिलहाल शांत हो चुके आस्था एक निजी चीज होती है धार्मिक विश्वास यह सारी बातें पर जहां तक योध्या में राम लंदिर निर्मान का मुद्दा है वहां पर करोडों लोगों की आस्थाएं एक साथ जुड जाती है और जैसे ही आकड़ा करोडों का होता है वैसे ही धर्म के मुद्दे में राजनीती भी जुड़ जाती है जिसका सीधा सेरा उत्तर प्रदेश की भूमी से ही जुड़ता है उत्तर प्रदेश की राजनीती में राम मंदिर मुद्दे की एक अलग महत्ता है आम चुनावों की घोशना से पहले राम मंदिर मुद्दे पर बड़ी बहस का दौर चला पूरे देश की नजरें यूपी की सियासी हलचलों पर लगी रही अध्यादेश से लेकर कानून बनाने की बातें भी उठी लेकिन अंत में कोट की कारवाई के इंतजार पर ही आकर सब कुछ नहर गया जन्ता के लिए आम चुनावों में राम मंदिर कितना बड़ा मुद्दा है ये बड़ा सवाल है जब जब चुनाव आते हैं अयोध्या चर्चा का केंद्र बन जाती है चुनाव बीच जाते हैं सब कुछ शान्त हो जाता है अभी सियासत के लिए मुफीद है लिहाजा अयोध्या में चुनावी रौनक है आम श्रधालों से ज्यादा सियासी दलों के भाव उमड रहे है झालों से जाता है